अभी मैं जिस होटल के सामने खड़ा हूँ ना, इस होटल को मैं जब 18-19 सितंबर को आया था तो हमने 1200 रुपये में 4 दोस्तों ने ये होटल लिया था और आज इसी होटल का रेट 5000 6000 हो रहा है। वो भी मतलब आम बंदे के लिए नहीं है, जो इनके पर्सनल है भगत जो शुरू में आते हैं उनको ही दे रहे हैं। तो मतलब और यहाँ हमने जो खाना खाता है वो 100 रुपये पर प्लेट खाता है, इनकी ऊपर किचन है उसमें खाता है। और अब हमने कल वैसे हम होटल हमने दूसरा लिया था, लेकिन हम खाना खाने यहाँ पे आते हैं क्योंकि वहाँ खाना थोड़ा ठीक लगा था, तो 200 रुपये पर प्लेट दे रहे हैं। तो मतलब बहुत कुछ, जब पहले का माहौल कुछ और था और अब का माहौल कुछ और है। तो आप थोड़ा सोच समझ के आएँ, ठीक है, क्योंकि यहाँ बहुत बहुत सारी चीज़ों के, सभी चीज़ों के रेट बढ़ चुके हैं और होटल लेने में सबसे बड़ी ज़्यादा दिक्कत आ रही है सभी को। और एक ऊपर सर्दी है तो होटल लेना ही पड़ेगा क्योंकि आप टेंट में नहीं रुक सकते क्योंकि वो बहुत ठंड है। तो ऐसे ऐसे होटलों में हम जैसे लोगों को दिक्कत इसलिए हो रही है, ऑनलाइन ये बुकिंग ले नहीं रहे, ठीक है, और फ़ोन नंबर ये दे नहीं रहे कि हम फ़ोन करके इनके अकाउंट में पैसे डालते तो बुक कर लें, ठीक है। तो कह रहे कि यहाँ आओ, यहाँ आके बुक करवाओ तो ही हम बुकिंग, तो यहाँ आएंगे तो सीज़न के हिसाब से अपनी मन मर्जी चलाएंगे। और फिलहाल के टाइम में आज 22 अक्टूबर है, फिलहाल के टाइम में वही चल रही है और मेरे ख्याल से 5 नवंबर तक वही चलनी है। तो ये बहुत कुछ मतलब बहुत गलत है देखा जाए तो, मेरी नज़रों में गलत है। बाकी सबका अपना अपना एक समझ सोचना होता है। और ये होटल का हिसाब किताब सोनप्रयाग में भी ऐसे ही है, गौरीकुंड में भी ऐसे ही है। यहाँ एक रूम 5000 6000 में मिल रहा है, वहाँ 3500 4000 में ऐसे मिल रहा है। मतलब 1000 रुपये का डिफरेंस है, वहाँ थोड़ा सा कम है। पर ये जो ऑनलाइन बुकिंग ले नहीं रहे ये सबसे गलत है, या फिर इनको अपने नंबर देने चाहिए और सभी कस्टमर की बुकिंग कर लेनी चाहिए। चाहे पैसे आप पहले डलवा लो लेकिन बुक करो ताकि लोग तंग ना हो। यहाँ लोग तंग होते हैं, पता नहीं कहाँ कहाँ उनको रहना पड़ता है। कल मुझे ये चीज़ देख के बहुत बुरा लगा, कई लोग तो ऐसे थे जिनको डोरमेट्री भी नहीं मिल रही थी, इवन किसी को बाहर भी छोड़ना पड़ा था, ऐसी भी मजबूरी आई थी। तो ये चीज़ मुझे बुरी लगी, इसलिए मैंने सोचा कि इस बारे में ज़रूर वीडियो बनाया जाए कि लोगों का यहाँ पे जो स्थिति है वो बहुत बुरी हो रखी है, ठीक है। आम बंदे की तो बहुत बुरी हो रखी है, जिसके पास पैसा है वो अफोर्ड कर देगा, 5000 6000 दे देगा, लेकिन हर इंसान, हर कोई बंदा जो सिर्फ दर्शन करने आता है, ठीक है, वो अपनी जेब में 2000 3000 अपने घर से डाल के लाता है कि भाई उसमें दर्शन हो जाएंगे। अगर वही अपने वो 3000 4000 इस होटलों में देगा तो क्या दर्शन कर लेगा वो, क्या सफ़र कर लेगा और क्या वो घर जा पाएगा। ये बहुत गलत है, इसके बारे में सबको सोचना चाहिए। दोस्तों यहाँ होटल मिलना तो बहुत ही मुश्किल है, बहुत मारा मारी है और बहुत ज़्यादा पैसे ले रहे हैं। कुछ और जो सिस्टम चला हुआ है, टिन सिस्टम, ये कैंपिंग सिस्टम, वो दिखा रहा हूँ मैं आपको, जिसकी ग्राउंड रियलिटी मैं आपको दिखा रहा हूँ, जिसकी स्थिति ना बहुत दयनीय है। मुझे ना देख के तो एक बार बहुत बुरा लगा था कि क्या सोए बंदे, कहाँ सोते हैं, कैसे सोते हैं, क्या किस हाल में रहते हैं, बहुत गलत हो रहा है वैसे। चलो फिर भी आप देखिए।
देखिए जैसे इस टाइप के ऊपर इन्होंने टिन मार रखे हैं और ये रजाइयाँ रख रखी हैं, लोग ऐसे सोते हैं। रात को इतनी ठंड हो जाती है यहाँ पे, तो समझ सकते हो आप कितनी बुरी हालत होती होगी 0 डिग्री टेम्परेचर पर। और धीरे धीरे अब नवंबर आने वाला है तो माइनस में जाएगा। तो मैंने बात की ऐसे सिर्फ जानने के लिए कि क्या कुछ हिसाब किताब है। ये दो बेड, मतलब कोई भी दो गद्दे, मान लो ये हो गए, ये हो गए, ये दो गद्दे 4 बंदे सोएंगे इस पर, और पर मेंबर 600 रुपये, तो सिर्फ और 4 रजाई देंगे। मतलब इन दो गद्दों की रियलिटी, मतलब 2400 में ये दो गद्दे मिलेंगे, होटल से भी महंगे। तो आप सोच लो इसमें बंदे कैसे रहते होंगे, मजबूरी में वो कैसे अपना टाइम यहाँ पे स्पेंड करते होंगे। मतलब ये टोटल मजबूरी का फ़ायदा उठाने वाली बात नहीं है, बात है ये, ठीक है। वैसे तो अगर चलो भाई ठीक है, पहली बात तो ये 600 रुपये है ना, इसका कुछ जायज़ बनता नहीं, इसके ना 100 रुपये नहीं बनते देखी जाए तो। चलो ठीक है, 100 कर लिए, 200 कर दिए, एक बंदे को एक गद्दा दे दो, एक रजाई दे दो, ठीक चलेगा। लेकिन क्या कर रहे हैं, मतलब मजबूरी का फ़ायदा ये उठ रहा है कि दो गद्दे देंगे, बोले एक गद्दे पे 2 सोना है, एक पे 2, और लेंगे वही रेट 600 रुपये पर मेम्बर, तो इन पे 2400 रुपये देने पड़ेंगे। तो आप बताओ ये कहाँ तक सही है, और इस स्थिति में कौन रहेगा? ये होटल छोटे मोटे दुकान टाइप में टूटे फूटे लोगों ने ऐसे टिन मार के बना दी और हालत बहुत बुरी हो रखी है। इधर देखिए, तो आप समझ सकते हैं स्थिति यहाँ की कितनी बुरी हो रखी है। तो इन होटलों में रूम मिलना बहुत ही मुश्किल है, है ना। और आप रूम लेने जाओगे तो 5000, 6000, बस पूछो मत, मैं कुछ ज़्यादा कहना नहीं चाह रहा, पर बहुत कुछ गलत है। तो मंदिर के पास जो आपको होटल दिख रहे हैं वहाँ तो रूम मिलना बहुत ही मुश्किल है। वो कहते हैं हमारे जो जजमान आते हैं ना उनके लिए ही जगह नहीं, तो हम आम लोगों के लिए क्या दे पाएंगे। तो इनके फिक्स होते हैं जो हर साल आते हैं ना, तो ये कुछ सिस्टम रहता है और उनसे वो फिक्स पैसे लेते हैं, मतलब बंदे जो भी इनका सिस्टम होता है। और हम जैसे लोग आते तो भाई है नहीं, ये नहीं है, अगर नहीं तो फिर मुँह फाड़ देते, इतने पैसे दो, इतने पैसे। हम हर जगह घुमाए, इन गलियों में हमने कल सर्च किए, पीछे सर्च किए, पीछे भी हर जगह सर्च किए, रूम है नहीं। कोई बोलता है कि भाई 5000, कोई बोलता है कुछ। फिर एट the end जैसे जो सोलो ट्रैवलर आते हैं तो उनको तो बहुत ही दिक्कत होती है। कोई अगर ग्रुप के साथ आता है तो चलो चल पड़ते हैं, कोई एक रूम ले लिया 6000 में ले लिया, भाई 6 बंदे हो गए, 5 बंदे हो गए, तो पर मेंबर उनको काउंट्री हो जाती है। पर अकेला बंदा क्या करेगा, 2 बंदे क्या करेंगे और फैमिली वाले क्या करेंगे। तो अकेले बंदे को इसमें सोना पड़ता है, इसमें इन टाइप की टीनों में सोना पड़ता है, जो बहुत ही गलत है और बहुत ही मतलब बीमार कर देने वाला है। और बंदे अगर कोई फैमिली लेके आएगा तो कोई बताओ इसमें कैसे रहेगा, कैसे रह पाएगा।
अकेले लड़के रह सकते हैं, अकेला कोई जेंट्स हो रह सकता है, पर लेडीज़ के साथ इसमें कैसे रहेगा। और लेकिन इनमें दिक्कत क्या है, सबसे बड़ी दिक्कत जो मैं बताना भूल गया, ये कहते हैं कि हम सिर्फ बेड देंगे, पर बेड 600 रुपये 700 रुपये ऐसे, और बोले कि बाथरूम नहीं देंगे। बताओ फिर क्या करे एक फैमिली वाला बंदा जिसको 600 रुपये आप इससे ऐसे ले रहे हो बिना मतलब के, और उसको बाथरूम नहीं दे रहे, तो बंदे कहाँ जाएंगे बताओ। और इन होटलों में समस्या यही है कि इनके बाथरूम वाथरूम साफ़ नहीं होते, कुछ भी साफ़ नहीं होता। और जो यहाँ पे गर्म पानी की कोई व्यवस्था नहीं है, अलग से 100 रुपये पर बाल्टी के हिसाब से अलग से ले रहे हैं। तो समझ सकते हो आप कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ और स्थिति यहाँ की क्या है। ये है ग्राउंड रियलिटी, शायद ये कोई बताना नहीं चाह रहा, ठीक है, पर मैं बता रहा हूँ जो मुझे लगा, जो मुझे गलत लगा वो मैंने आपको बताया, तो आप भी इस पर ज़रूर गौर कीजिए।